नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। तो इस वीडियो में हम लोग सामान्य हिंदी व्याकरण के लिए जो हमारी डेमो टेस्ट सीरीज टू है उसको पढ़ेंगे। उसके 25 क्वेश्चंस को हम विद डिस्क्रिप्शन सॉल्व करेंगे, जिससे आप ये भी देख सकें कि डेमो टेस्ट सीरीज जो है उसके उसका स्टैंडर्ड कैसा है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि तो वीडियो का एग्ज़ाम जो दिसंबर में होना है, अब उसमें एक महीने से कुछ ही समय बचा हुआ है। तो आपको मैंने कल भी वीडियो में बताया था कि अब आप रिवीजन पे ज़्यादा फोकस करिए और हिंदी हमेशा ही ट्रम्प कार्ड रहा है वीडियो या किसी भी एग्ज़ाम में जिसमें हिंदी व्याकरण पूछा जाता है, क्योंकि हिंदी का एक ऐसा सिलेबस होता है कि अगर आपने हिंदी के सिलेबस को कवर कर लिया है, उसके कॉन्सेप्ट्स को समझ लिया है, तो आप जो है उनके क्वेश्चंस को आसानी से हल कर सकते हैं। और वहीं पर अगर जीके और रीजनिंग की बात करें तो उसका थोड़ा सा एरिया वास्ट होता है, उसमें आप जो है एक सामान्य तरीके से अनुमान नहीं लगा सकते हैं कि कहाँ से क्या प्रश्न पूछ लिया जाएगा। तो जो मैंने कल सेकंड बैच जो है टेस्ट सीरीज के अनाउंस किया है, ये उसका शेड्यूल है और अगर आप अभी भी इसको ज्वाइन करना चाहें तो आप इसको कर सकते हैं, जिसके लिए मैंने प्रक्रिया कल भी डिटेल में बताई थी। आप यहाँ भी देख सकते हैं। बस आपको करना ये है कि ज्वाइन पीएफ लेके लिखकर और इस व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर देना है और आपको जो है रिप्लाई में मैसेज कुछ ही घंटों में मिल जाएगा कि आगे की क्या प्रक्रिया है। तो दोस्तों ये टेस्ट सीरीज बहुत ही मेहनत से तैयार की गई है। आप लोगों ने जो ज्वाइन कर चुके हैं वो तो इसको देख ही रहे हैं। मेरा काम ये है कि मैं आपको रिकमेंड करूं जो अच्छी चीज़ें हम लोग इनिशिएटिव करते हैं, चूँकि ये मेरा अकेले का प्रयास नहीं है, इसमें कई सारे और यूट्यूब चैनल्स और काफ़ी लोग इन्वॉल्व हैं, तो ये ज्वाइंट वेंचर है काफ़ी बड़े स्तर का। तो चलिए हम हम सीधे टॉपिक पे बात करते हैं, क्वेश्चंस को देखते हैं। अवहट्ट भाषा से क्या तात्पर्य होता है? तो अवहट्ट जो है जो प्राचीन ग्रामीण अपभ्रंश होती है उसको कहा जाता है। अवहट्ट जो है अपभ्रंश शब्द का एक विकृत रूप है, इसे अपभ्रंश या अपभ्रंश का परिवर्ती अपभ्रंश भी कहा जाता है। अवहट्ट अपभ्रंश आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं के बीच की संक्रमणकालीन या संक्रांतिकालीन भाषा है, क्योंकि जब प्राचीन जो है हिंदी थी और जो नवीन हिंदी है, दोनों के बीच का जो अपभ्रंश का काल था और उसके बीच में भी आधुनिक और प्राचीन के बीच का जो समय रहा है, जो इसका कालखंड था 900 ईस्वी से लेकर 11 ईस्वी तक जो है, तो इसके बीच जो है इसका ज़्यादा प्रचलन था। अवहट्ट भाषा के प्रमुख रचनाकार जो हैं ये पूछे जाते हैं क्वेश्चन में, तो अब्दुल रहमान जिन्होंने संदेश रा, रायस या संदेश रासक भी लिखी है, दामोदर पंडित उक्ति व्यक्ति प्रकरण इनकी रचना है, ज्योतिरीश ठाकुर जिन्होंने वर्ण रत्नाकर लिखी और विद्यापति जिन्होंने कीर्ति लता लिखी। ये सभी जो है पूछे भी जा चुके हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खड़ी बोली में सबसे पहले काव्य सृजन करने वाले व्यक्ति कौन थे? तो कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है, अमीर खुसरो। खड़ी बोली में सबसे पहले कार्य सृजन करने वाले कवि अमीर खुसरो हैं और इस भाषा का नाम यानी हिंदवी से उल्लेख करते हुए सबसे पहले उनके रचनाओं में मिलता है। हालांकि वे फारसी के भी अपने समय के सबसे बड़े भारतीय कवि हैं और मुकरी लिखने का भी सर्वप्रथम प्रयास उन्होंने ही किया था। तो इसी तरह के छोटे-छोटे पॉइंट्स पे आपको ध्यान देना है जो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, क्योंकि ये स्वयं में एक क्वेश्चन है, सीधे-सीधे ऐसे ही पूछा जा सकता है। अब अमीर खुसरो की जो प्रसिद्ध रचनाएं हैं वो है खालिक बारी, पहेलियाँ, मुकरिया, दो सुखने और गजल, ये सब उनकी प्रमुख रचनाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुलसीदास कृत विनय पत्रिका किस भाषा में रचित है या किस बोली में रचित है? तो जो विनय पत्रिका है उसकी भाषा ब्रजभाषा है। इसमें स्वामी की सेवा में करुणातम शब्दों में अपनी दीनता का निवेदन किया गया है। विनय पत्रिका का क्या अर्थ होता है? अर्जुत अर्जी प्रस्तुत की है और इसमें दरबारी शिष्टाचार का पूर्ण निर्वहन किया गया है। काव्य शास्त्र के संदर्भ में नौ रस से क्या तात्पर्य है? तो नौ रस का अर्थ काव्य शास्त्र में नौ रसों से होता है जो नौ रस माने गए हैं। और ये रस कौन कौन से हैं? श्रृंगार रस, हास्य रस, करुण रस, रौद्र रस, वीर रस, भयानक रस, बीभत्स रस, अद्भुत रस तथा शांत रस। अब एक जो है आपके सामने जो है ये पंक्ति दी हुई है, इसमें बताना है कि ये किस तरह का अलंक, इसमें कौन सा जो है रस है। तो समरस थे जड़ या चेतन सुंदर साकार बना था, चेतनता एक विलसती आनंद अखंड घना था। तो इसमें किस तरह का रस है? इसमें शांत रस का प्रयोग हुआ है। शांत रस में क्या होता है? मन में संयम, शांति या वैराग को जागृत करने वाले प्रसंगों के चित्रण में शांत रस होता है। और इसका स्थायी भाव बहुत बार पूछा गया है, निर्वेद या उदासीनता या वैराग्य, ये इसका जो है स्थायी भाव होता है। इस रस में तत्व ज्ञान की प्राप्ति अथवा संसार से वैराग उत्पन्न होने पर या परमात्मा के वास्तविक रूप का ज्ञान होने पर मन को जो शांति मिलती है वहां पर शांत रस की उत्पत्ति होती है। जहां ना दुख होता है ना द्वेष होता है, मन सांसारिक कार्यों से मुक्त हो जाता है और मनुष्य वैराग को प्राप्त कर लेता है। तो ये सब भाव जहां पर आते हैं वहां पर जो है शांत रस होता है। इसी तरह से अगला उदाहरण है, इसमें आपको बताना है कि ये किस प्रकार का छंद है। निज भाषा उन्नत है सब उन्नत को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं को सूल। तो ये दोहा है एक। दोहा में क्या होता है, आप ये तो जानते ही हैं कि प्रथम और तृतीय चरण में इसमें तेरह तेरह मात्राएं होती हैं, कई बार पूछा जा चुका है। और द्वितीय चरण में इसके ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। दोहा एक ऐसा छंद है जो शब्दों की मात्राओं के अनुसार निर्धारित होता है, यानी एक मात्रिक छंद है और इसके दो पद होते हैं तथा प्रत्येक चरण, प्रत्येक पद में दो चरण होते हैं, यानी एक पद ये हो गया, एक पद ये हो गया, और एक चरण की बात करें तो एक चरण ये हो गया, एक चरण ये हो गया।
तो जो इसके विषम चरण होते हैं यानी पहला और तीसरा, उसमें कुल तेरह मात्राएं होती हैं और समचरण यानी दूसरा और चौथा में ग्यारह मात्राएं होती हैं। अर्थात दोहा एक का एक पद तेरह ग्यारह की यति पर होता है और यति का अर्थ होता है विश्राम, जहां पर जो है ये चिन्ह लगा दिया जाता है, ये यति के लिए, मतलब यहाँ पर आपको रुकना है बोलने के समय। मात्रिक छंदों में मात्रा कितने प्रकार की होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मात्रिक छंदों में दो प्रकार की मात्राएं होती हैं। किसी स्वर के उच्चारण में लगने वाले समय अवधि को हम मात्रा कहते हैं। कल, कला, मंता और मंत मात्रा के पर्यायवाचक शब्द हैं, यानी कहीं पर मात्रा का भी प्रयोग किया जाता है, कहीं कल या कला या मंता या मंत, इनका भी प्रयोग किया जाता है। और ये दो प्रकार की होती है। एक ह्रस्व मात्रा होती है, यह लघु या, या इसको दूसरे शब्दों में दीर्घ या गुरु मात्रा भी कहते हैं। लघु मात्रा में एक मात्रा मानी जाती है और इसका संकेत चिन्ह क्या होता है, इसमें सीधे सीधे एक लिख दिया जाता है। दीर्घ मात्रा में दो मात्रा मानी जाती है, इसका संकेत चित्र इस तरह से यस के आकार का होता है, जिन्हें अवग्रह चिन्ह भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन अलग से आ चुका है पीजीटी के एग्जाम में कि अवग्रह चिन्ह क्या होता है। अवग्रह एक देवनागरी चिन्ह है जिसका प्रयोग संधि विशेष के कारण विलुप्त हुए आ को प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से जो अनुप्रास अलंकार का लक्षण ना हो उसे छांटना है। तो शब्द के प्रारंभ अथवा अंत में वर्णों की आवृत्ति ये अनुप्रास का मुख्य लक्षण होता है। एक या अनेक वर्णों की क्रमानुसार आवृत्ति ये भी उसका लक्षण होता है। पंक्ति की संपूर्णतया आती, मतलब कोई भी पंक्ति उसमें संपूर्ण पूरी की पूरी जो है रिपीट नहीं होती है, तो ये इसका लक्षण नहीं हुआ। एक ही उच्चारण स्थान से बोले जाने वाले वर्णों की आवृत्ति, तो इस प्रकार से ए, बी और डी ये तीनों ही उसके लक्षण हुआ और सी उसके लक्षण नहीं है। पंक्ति की संपूर्णतया आवृत्ति अनुप्रास अलंकार का लक्षण नहीं है। अनुप्रास शब्द जो है अनु और प्रास शब्दों से मिलकर बना है। अनु का अर्थ होता है बार बार और प्रास का अर्थ होता है वर्ण, यानी वर्णों की बार बार आवृत्ति जहां पर होती है वहां पर जो है अनुप्रास अलंकार होता है। बाकी जो है आप इसका डिटेल पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, जब उपमेय में उपमान की संभावना को प्रकट किया जाता है तो किस प्रकार का उसमें अलंकार होता है? तो वहां पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। जैसे इनमें जो है इनकी पहचान के लिए क्या होता है, मानो, मानहु, मनु, जानो, जानहु, जनु आदि जो है निश्चय आदि उत्प्रेक्षा के वाचक शब्दों का प्रयोग होता है। यानी अगर आपके सामने कोई भी जो है जो है पंक्ति दे दी जाए, अगर उनमें इन शब्दों का प्रयोग किए हुआ है तो वहां पर आप निश्चित रूप से मान सकते हैं कि वो उत्प्रेक्षा अलंकार है। जिसका एक उदाहरण हम देखते हैं, सोहत ओढ़े पीठ सम श्याम सलोने तात, मनहु नीलमन शैल पर आतप परयो प्रभात। तो क्या है, यहाँ पर देखिए मनहु का प्रयोग हुआ है। अब इसका अर्थ भी समझना जरूरी है। इन पंक्तियों में श्री कृष्ण के सुंदर श्याम शरीर में नीलमणि पर्वत की और शरीर पर शोभायमान पीताम्बर में प्रभात की धूप की मनोरम संभावना को व्यक्त किया गया है। मनहु शब्द का प्रयोग संभावना दर्शाने के लिए किया गया है, अतः यह उदाहरण उत्प्रेक्षा अलंकार के अंतर्गत आएगा। अब उत्प्रेक्षा के जो है जो महत्वपूर्ण अन्य तथ्य हैं वो देखिए। उत्प्रेक्षा अलंकार जो है तीन प्रकार का होता है। एक होता है वस्तु उत्प्रेक्षा, हेतु उत्प्रेक्षा और फलोत्प्रेक्षा। उसके अलावा उत्प्रेक्षा जो है तीन तरह की हो गई। जहां एक वस्तु में दूसरे वस्तु के आरोप की संभावना की जाए वहां वस्तु उत्प्रेक्षा होती है। यानी आपको यहीं से देखना है, वस्तु को अगर जो है वस्तु से एक दूसरे की तुलना हो रही तो वस्तु उत्प्रेक्षा होगा। जहां संभावना के मूल में कोई कारण या हेतु हो वहां पर हेतु उत्प्रेक्षा होगी, और जहां किसी क्रिया के मूल में किसी फल की संभावना हो वहां पर फलोत्प्रेक्षा होगी। तो ये तीनों का डिस्क्रिप्शन हो गया जो आपको याद रखना चाहिए, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब जो क्वेश्चन UPSSSC पूछ रहा है वो सीधे सीधे जो है भेद से पूछ रहा है, यानी जो जैसे उत्प्रेक्षा है तो उत्प्रेक्षा ना पूछ के सीधे हेतु उत्प्रेक्षा जो है आपको ऑप्शन में दिख सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कामता प्रसाद गुरु ने बाह्य प्रयत्न के अनुसार व्यंजनों के कितने भेद माने हैं? तो इस तरह से उन्होंने बाह्य प्रयत्न के आधार पर दो भेद माने हैं, और ये कौन से हैं? एक अल्प प्राण और एक महाप्राण। तो जैसा नाम से ही स्पष्ट है, अल्प प्राण उन शब्दों को कहते हैं, उन वर्णों को कहते हैं जहां मुख से कम श्वास निकलती है, और उनके जिनके उच्चारण में अधिक श्वास निकले उन्हें महाप्राण व्यंजन या महाप्राण वर्ण कहा जा सकता है। अभी आपके सामने अल्पप्राण और महाप्राण है। इसमें एक आपको याद रखने वाली बात यह है कि किसी भी वर्ग का, जैसे आप का वर्ग की बात करें तो उसका पहला, तीसरा और पांचवा ये हमेशा क्या होगा, अल्प प्राण होगा। और वहीं पर अगर बात करें हम जो है कि महाप्राण, तो दूसरा और चौथा जो वर्ण होता है किसी भी वर्ग का वो महाप्राण होता है। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं, क्योंकि वर्णमाला तो सभी को याद है, और अगर आप ये छोटी सी बात याद रखते हैं तो आपका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी की अग्र आवृत्ताकार संवृत ध्वनि इनमें से कौन सी है? तो उसमें लगभग तीन चीजें एक साथ पूछ ली हैं, तो इसमें इसका सही उत्तर तो क्या होगा, ई होगा। अब ई कैसे होगा इसके बारे में जान लीजिए। संवत स्वरों के उच्चारण में मुख द्वार लगभग बंद रहता है, जैसे ई, ई, उ, उ, यानी इसमें मुख का द्वार जो है बहुत ज़्यादा खोलना नहीं पड़ता है। ये यहाँ तक कि आप जो है मुंह को जो है बिल्कुल बंद करके भी इनको उच्चारण कर सकते हैं। और स्वरों के उच्चारण में केवल काकल में अवरोध होता है, मुख्य विवर से हवा निर्बाध गति से बाहर निकलती है।
जीवा का शेष हिस्सा विशेष कुछ ऊपर उठता है। ये सब जो है इसके उच्चारण की जो है विशेषताएं हैं। ई ह्रस्व भी है, संवृत भी है और आवृत्ताकार है तथा अग्रस्वर है। तो इसकी ये चार विशेषताएं हो गई। इसी प्रकार आ क्या है? ह्रस्व है, अर्धविवृत है, मध्यस्वर है और बड़ा आ दीर्घ विवृत पश्च स्वर तथा इसी अगर ए की बात करें तो ए दीर्घ, अर्धविवृत और अग्रस्वर है। आपने अगर जो मेरा जो वर्णमाला वाला लेक्चर देखा होगा तो उसमें मैंने इसको जो है अच्छे से डिस्क्राइब भी किया है। अब बात करते हैं आयोग वाह किनको कहा जाता है हिंदी वर्णमाला में, तो विसर्ग को आयोग वाह के अंतर्गत रखते हैं। विसर्ग से साथ अनुस्वार भी होता है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में केवल विसर्ग पूछा गया है। तो अनुस्वार जो कि अंग होता है और विसर्ग यानी आहा, इनको आयोग वाह कहा जाता है। ये ध्वनियां ना तो स्वर होती हैं ना ही व्यंजन होती हैं, फिर भी एक अर्थ का वहन करती हैं, इसीलिए इनको आयोगवाह कहते हैं। पंडित किशोरी दास वाजपेयी के शब्दों में इनकी स्वतंत्र गति नहीं होती, इसलिए ये स्वर नहीं है और व्यंजनों की तरह ये स्वरों के पूर्व नहीं पश्चात में आते हैं, इसलिए व्यंजन नहीं है। और वर्ण की दोनों श्रेणियों में किसी के साथ इनका जाति योग भी नहीं होता है, इसलिए इन दोनों ध्वनियों को आयोगवाह कहा जाता है। ना तो स्वर से, ना स्वर के योग से, ना व्यंजन से, अतः इसको आयोग कहते हैं। और अर्थ वहन करने के कारण इसको वाह कहते हैं और दोनों को मिलाकर इसको आयोग वाह कहते हैं। तो आपको बस दो चीज़ें ध्यान रखनी है कि अंग आहा जो है ये अनुस्वार है, ये विसर्ग है और दोनों मिलाकर आयोग वाह है। अब भाववाचक संज्ञा इसमें देखनी है, राष्ट्र की भाववाचक संज्ञा क्या है। तो भाववाचक संज्ञा जो है राष्ट्र की राष्ट्रीयता होगी। भाववाचक संज्ञा प्रायः पांच प्रकारों के शब्दों से बनती है। जातिवाचक संज्ञा से बनाई जाती है, विशेषण से बनाई जाती है, सर्वनाम से, क्रिया से तथा अव्यय से। राष्ट्र क्या है? राष्ट्र एक अपने आप में एक जातिवाचक संज्ञा है और इसका भाववाचक रूपांतरण राष्ट्रीयता होगा। जो शब्द पदार्थ की अवस्था, गुण, दोष, धर्म, दशा, स्वभाव आदि का बोध कराते हैं उन्हें भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। ये परिभाषा हो गई। अब इसके कुछ उदाहरण देख लीजिए। यही शब्द सीधे सीधे कई बार पूछे गए हैं, जैसे बुढ़ापा, मिठास, बचपन, चढ़ाई, थकावट, मोटापा, मानवता, चतुराई, जवानी, लंबाई, मित्रता, मुस्कुराहट, अपनापन, परायापन, भूख, प्यास, चोरी, क्रोध, सुंदरता, ये सभी क्या हैं? भाववाचक संज्ञाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसा करोगे वैसा भरोगे, इसमें से हमको सर्वनाम बताना है, किस तरह का सर्वनाम है। तो ये क्या है? संबंधवाचक संवना सर्वनाम है, क्योंकि जिन सर्वनाम में दो वस्तुओं अथवा दो व्यक्तियों का पारस्परिक संबंध प्रकट होता है वहां पर संबंधवाचक सर्वनाम होता है। और संबंधवाचक सर्वनाम का प्रयोग वाक्य में दो शब्दों को जोड़ने के लिए भी किया जाता है। जैसे कि इसी में देख लीजिए, जैसे वैसे का यहाँ पर प्रयोग किया गया है। इसी तरह से जिसकी उसकी, जितना उतना, जो सो, तो इस तरह के जितने भी सर्वनाम हैं ये क्या कहलाएंगे? संबंधवाचक सर्वनाम कहलाएंगे। अगला क्वेश्चन, उठाना क्रिया का अकर्मक रूप क्या होगा? तो उठाना का क्या होगा? उठना। उठाना क्रिया का कर्मक रूप उठना है। इसी प्रकार दौड़ना, सोना, रोना, लजाना इत्यादि ये सब क्या है? अकर्मक क्रियाएं हैं। वे क्रिया जिनको करने के लिए कर्म की आवश्यकता नहीं होती है उन्हें अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे सिंपली अगर हम बोलें कि वह सोता है तो उसमें क्या है, ये काम कर्ता द्वारा खुद किया जा रहा है, इसमें किसी जो है कर्म की आवश्यकता नहीं पड़ रही अलग से, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? अकर्मक क्रिया हो जाएगी। और इनकी विशेषता क्या है कि जो क्रिया होती है उसका सीधा असर कर्ता पे पड़ता है। जैसे उसके उदाहरण देख लीजिए, पक्षी उड़ता है, बच्चा रोता है, रेलगाड़ी चलती है, राधा नाचती है। अब अकर्मक सकर्मक कैसे हो सकती थी? अगर यही रेलगाड़ी वाला उदाहरण है, रेलगाड़ी लोहे की पटरी पर चलती है, अगर हम ये वाक्य बना दें तो वो कैसी हो जाएगी? सकर्मक क्रिया हो जाएगी, क्योंकि वहां पर रेल की पटरी जो हमने शब्द जोड़ दिया है वो क्या है? वो कर्म हो जाएगा। तो क्रिया का जो सीधा असर पड़ेगा वो कर्ता पे ना पड़ के कर्म पे पड़ेगा, तो वहां पर सकर्मक क्रिया हो जाएगी। अगला देखते हैं, निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण शब्द कौन सा है? तो प्रपंच, सरपंच, पहुंच, ये सभी विशेषण नहीं है। पांचवां शब्द जो है विशेषण है। और कैसा विशेषण है? ये क्रमवाचक विशेषण है। जैसे पहला, दूसरा, तीसरा, तो ये क्रम को जो है डिनोट कर रहा है। अब जो है जितने भी संख्यावाचक विशेषण है उनके प्रकार और उनका उदाहरण देख लीजिए, क्वेश्चन बहुत आते हैं इनसे। गणनावाचक विशेषण जिनमें सीधे सीधे किसी भी वस्तु की गणना की जा रही है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर क्रमवाचक जो यहाँ पर आया इस प्रश्न में, पहला, दूसरा, तीसरा। आवृत्तिवाचक जहां पर किसी की फ्रीक्वेंसी बताई जा रही है, जैसे दो गुना, तीन गुना, चौगुना, ये सभी आवृत्ति बता रहे हैं। समुदायवाचक ये जहां पर कुछ लोगों की तरफ एक इशारा किया जा रहा है कि दोनों, तीनों, चारों, पांचों, आठों, तो ये समुदायवाचक हो जाएगा। फिर प्रत्येक विरोधक विशेषण में प्रत्येक, हर एक, दो दो, सवा सवा, ये सब प्रत्येक विरोधक विशेषण के अंतर्गत आएंगे।
फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से परिमाण बोधक विशेषण क्या है? तो परिमाण का मतलब क्या होता है? नापना, किसी चीज को मापना या नापना परिमाण कहलाता है। तो सीधा सीधा कम आमदनी, आपको यहाँ पता चल गया क्योंकि यहाँ पर आमदनी को नापा जा रहा है, उसकी आमदनी कम है, तो ये परिमाण बोधक हो गया है। तो जिन विशेषण शब्दों से संज्ञा या सर्वनाम की मात्रा अथवा नापतौल का बोध होता है वो परिमाण बोधक या परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। इनके दो बोध होते हैं, एक निश्चित परिमाण बोधक तथा एक अनिश्चित परिमाण बोधक। तो जो विकल्प डी है कम आमदनी, इसमें यह तो बता दिया गया कि आमदनी कम है, लेकिन कितनी कम है या कितनी है इसके बारे में कोई निश्चितता नहीं, इसलिए ये अनिश्चित परिमाण बोधक विशेषण का एक उदाहरण हो गया। अब इसके परिमाण बोधक के भेद देख लीजिए। तो दो भेद होते हैं, जो ऊपर भी बात हुई। निश्चित परिमाणवाचक में जो निश्चित मात्रा को बताते हैं, जैसे दो सेर घी, दस हाथ की जगह चार गज मलमल, चार किलो चावल, तो ये सब क्या है, एक निश्चित मात्रा का बोध करा रहे हैं, इसलिए ये निश्चित परिमाणवाचक हो गए। अनिश्चित परिमाणवाचक में जो मापतौल का बोध नहीं कराते हैं, यानी एक निश्चित मात्रा को नहीं बताते हैं, जैसे सब, सब धन, कुछ दूध, बहुत पानी, कम जगह, तो ये सभी अनिश्चित परिमाणवाचक हो गए। निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? तो इसमें से अशुद्ध वर्तनी हमको देखना है, ज्योत्सना की अशुद्ध है, बाकी श्रृंगार, उज्जवल, अध्यात्म ये सभी सही लिखे हैं। ज्योत्सना कैसे लिखा जाता है? तो ज्योत्सना का शुद्ध रूप होता है ये, यानी ज्योत आधा ता आधा सा ना, बहुत बार ये पूछा गया एग्जाम में, इस पे हमेशा ध्यान दीजिए। ज्योत्सना, उज्जवल, ये जो इनफैक्ट चारों शब्द हैं, ये चारों शब्द कई बार पूछे गए हैं। अहेतुकी का शुद्ध रूप क्या होगा? अहेतुकी एक शब्द है, इसका शुद्ध रूप क्या होता है? इसमें बस आपको हा पर जो है ऐ की मात्रा लगा देनी है और तुकी, ये अहेतुकी हो जाएगा, शुद्ध रूप हो जाएगा। बाकी जो विकल्प हैं वो सभी गलत हैं, बी ऑप्शन इसका सही है। इनमें से किस शब्द में यण संधि है? बहुत अच्छा जो है यण संधि का एक प्रश्न है, क्योंकि इसमें आप देख रहे होंगे इसमें जो, जो जितने भी आ, विकल्प हैं ये सभी जो है बहुत ही ऐसे हैं जो कॉमन विकल्प नहीं है। तो इसमें हमको देखना देव्यागम, इसमें यण संधि है, इसका जो है विच्छेद क्या होता है? देवी धन आगम, देवी धन आगम होता है। इसमें रूल क्या लगा? ई और आ मिलके, यहाँ पर क्या देवी का बड़ी ऊ निकल रहा है और आ जो है यहाँ से आ रहा है, और ये मिलकर क्या बन जा रहा है? या हो जा रहा है। तो यहाँ पर क्या हो गया? दिव्यागम। अब इसी प्रकार जो है ई और ई के साथ जब कोई अनुस्वर हो तो या बन जाता है, जब उ, उ के साथ कोई अनुस्वर आए तो वो वा बन जाता है, और जब री के साथ कोई अनुस्वर आए तो वो रा बन जाता है। ये इसका रूल हो गया। अब इसके कुछ जो है पॉपुलर एग्जाम्पल्स बहुत इंपॉर्टेंट वो देख लीजिए।
अतिधन अधिक, तो यहाँ पर क्या हो रहा है? अत्यधिक, इसमें क्या हो रहा है? छोटी ई छोटा आ मिलकर या बन रहा है। प्रतिधन अच्छ, तो प्रत्यक्ष, इसमें भी सेम रूल फॉलो हो रहा है। प्रति आघात, तो इससे क्या बनता है? प्रत्याघात बनता है, इसमें छोटी ई और बड़ा आ मिलकर या बन रहा है। अतिधन अंत अत्यंत, छोटी ई छोटा आ और या, तो ये सभी जो है यण संधि के उदाहरण थे। अब यण संधि का संबंध किस संधि विशेष से है, यानी यण संधि जो है किस संधि में आती है, व्यंजन संधि में कि विसर्ग में कि स्वर संधि में? तो ये स्वर संधि का एक प्रकार होता है, ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। स्वर संधि के पांच भेद होते हैं, दीर्घ स्वर संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रसोई घर का समास विग्रह क्या होगा? तो रसोई के लिए घर, ये इसका समास विग्रह होगा। इसमें समास कौन सा हो गया? संप्रदान तत्पुरुष हो गया, क्योंकि यहां पर क्या प्रयोग हो रहा है? के लिए। के लिए किसको डिनोट करता है? संप्रदान कारक को। तो ये कैसा हो गया? संप्रदान तत्पुरुष समास हो गया। और इसमें विभक्ति जो है जो के लिए होती है इसका लोप कर दिया जाता है जब विग्रह होता है, और सम, समास पद संप्रदान तत्पुरुष कहलाता है। अब इसके जो है कुछ और एग्जाम्पल्स हम देखते हैं। हवन सामग्री यानी हवन के लिए सामग्री, आपको बस ध्यान क्या देना है के लिए पर, क्योंकि तत्पुरुष तो ये है ही है, लेकिन ये कौन सा है, आजकल क्वेश्चन हमेशा यही पूछा जाता है अंदर से, तो ये संप्रदान तत्पुरुष है। देशभक्ति देश के लिए भक्ति, यज्ञशाला यज्ञ के लिए शाला, गुरु दक्षिणा गुरु के लिए दक्षिणा, पाठशाला पाठ के लिए शाला, ग्रह खर्च ग्रह के लिए खर्च। तो यहाँ पे जितने भी के लिए हैं उस पद का विलोपन हो जा रहा है। किस शब्द में तत्पुरुष समास नहीं है? इनमें से तत्पुरुष किसमें नहीं है? तो इसमें से विषधर में जो है तत्पुरुष समास नहीं है। ऐसा क्यों? क्योंकि विषधर का क्या मतलब होता है? विष को धारण करने वाला। तो विष को धारण कौन करता है? सांप या सर्प। तो यहां पर क्या है कि जो विषधर का जो है अर्थ, अर्थ क्या निकलता है? तीसरा अर्थ निकलता है। इसलिए जो है यहां पर विषधर में कौन सा समास हो जाएगा? बहुब्रीहि समास हो जाएगा। इसके अलावा बाकी शब्दों को देख लेते हैं। विश्व विख्यात, तो जो है विश्व में विख्यात। इसी तरह से आश्चर्यचकित में जो है आश्चर्य से चकित, हिमपात हिम का पात। तो ये सभी क्या है? ये सब तत्पुरुष के जो उदाहरण हैं। और बहुब्रीहि का जो है थोड़ा डिटेल जान लीजिए। बहुब्रीहि में कोई भी पद प्रधान नहीं होता है, कोई अन्य पद प्रधान होता है, यानी विष और धर दोनों ही प्रधान नहीं है। विष और धर मिलके जो नया जो है अर्थ उत्पन्न कर रहे हैं यानी सर्प, वो यहाँ पर प्रधान है।
इसके हम कुछ और उदाहरण भी देखेंगे, जैसे कि चक्रपाणि, चक्र को धारण करने वाला अर्थात श्री कृष्ण। दशानन, दस सर हैं जिसके यानी रावण। लंबोदर, लंबा पेट है जिसका या लंबा उदर है जिसका, गणेश जी के लिए। मुरलीधर, मुरली बजाने वाला यानी भगवान श्री कृष्ण। गिरिधर, गोवर्धन पर्वत को उठाने वाला या श्री यानी श्री कृष्ण। तो ये सभी जो है बहुब्रीहि के पॉपुलर एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो दोस्तों मैं एक बात यहाँ पर जरूर कहना चाहता हूँ कि आपके पास जो भी किताब हो उससे लिंग को जो है बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा। लिंग में बहुत ही कंफ्यूजन होती है, क्योंकि कभी-कभी आप वाक्य प्रयोग करके भी जो है लिंग में ये सही से नहीं पता लगा सकते हैं, क्योंकि लिंग में अपवाद बहुत सारे हैं जो आपको अभी मैं आगे बताने भी जा रहा हूँ। अरहर जो है इसमें से स्त्रीलिंग शब्द है, बाकी चना, बाजरा, उड़द ये सभी जो है स्त्रीलिंग नहीं है, जबकि आप ये देख सकते हैं कि सभी जो है क्या है, दालें हैं। अगर देखा जाए सभी दालें हैं, उस पर भी जो है अरहर जो है स्त्रीलिंग है, क्योंकि ये उसका अपवाद है। आप स्त्रीलिंग शब्दों के बारे में देख लीजिए, इनकी पहचान हम कैसे कर सकते हैं। स्त्रीलिंग शब्दों के अंतर्गत नदी, नक्षत्र, बोली, भाषा, तिथि, भोजन आदि के नाम आते हैं। अब कौन-कौन से, जैसे कुछ संज्ञाएं हमेशा स्त्रीलिंग होती हैं, जैसे मक्खी, कोयल, मछली, तितली, मैना। समूहवाचक जितनी भी संज्ञाएं होती हैं, जैसे भीड़, कमेटी, सेना, सभा, कक्षा, ये सभी स्त्रीलिंग होती हैं। प्राणीवाचक संज्ञाएं जैसे धाय, संतान, सौतन, ये सभी स्त्रीलिंग शब्द होते हैं। छोटी और सुंदर वस्तुओं के नाम जैसे जूती, रस्सी, लुटिया, पहाड़ी, तो ये सब इसके जो कुछ विशिष्ट उदाहरण हैं। नक्षत्रों में अश्विनी, रेवती, मृगशिरा, चित्रा, भरणी, रोहिणी। बोलियां जितनी भी होती हैं उनमें से जैसे मेवाती, ब्रज, खड़ी बोली, बुंदेली, ये सभी स्त्रीलिंग के लिए प्रयोग होते हैं। नदियों के नाम रावी, कावेरी, कृष्णा, यमुना, सतलज, रावी, व्यास, गोदावरी, झेलम, गंगा, जितनी भी नदियां होती हैं उनके नाम जो है स्त्रीलिंग होते हैं। भाषाओं और लिपियों के नाम जैसे देवनागरी, अंग्रेजी, हिंदी, फारसी, अरबी, जर्मन, बंगाली, ये सभी स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होते हैं। पुस्तकों के नाम कुरान, रामायण, गीता इत्यादि, ये भी स्त्रीलिंग में प्रयोग होते हैं। तिथियों के जो नाम होते हैं पूर्णिमा, अमावस्या, एकादशी, चतुर्थी, प्रथमा, ये सभी स्त्रीलिंग है। आहारों के नाम सब्जी, दाल, कचौरी, पूरी, रोटी, ये सभी स्त्रीलिंग है। और इनके अपवाद हैं, जहाँ पर अपवाद, इसीलिए मैंने जो इसको डिस्क्रिप्शन में जानबूझ के डाला था। हलवा, अचार, रायता, ये जो है हमेशा पुल्लिंग में प्रयोग होंगे। तो अपवाद जो है इनको अलग से आप नोट जरूर कर लीजिए, क्योंकि अपवाद वाले ही प्रश्न ज़्यादा पूछे जाते हैं। इकारांत वाले शब्द यानी जिनमें आखिरी में बड़ी ई आती हैं, नानी, बेटी, मामी, भाभी, ये सभी स्त्रीलिंग शब्द हैं। अब दोस्तों आज के लेक्चर का आधा आखिरी क्वेश्चन देखते हैं, कारक के कितने भेद होते हैं। तो कारक जो है आप लोग बचपन से पढ़ते चले आ रहे हैं, आठ भेद होते हैं।
और कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण, संबोधन। और जबकि संस्कृत में अगर पूछ लिया जाए कि संस्कृत साहित्य में कितने कारक माने जाते हैं तो संस्कृत में छह कारक माने जाते हैं, क्योंकि षष्ठी और संबोधन की गणना उसमें नहीं की जाती है। तो दोस्तों, इस तरह से हमने जो है अपनी डेमो टेस्ट सीरीज के 25 क्वेश्चंस को आज जो है डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में देखा। काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल है। इसके भी 25 क्वेश्चन अभी मैं नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगा, फिर जीके के भी 50 क्वेश्चन इसी तरह से मैं सॉल्व कराऊंगा दो दिनों के अंदर आपको। तो आपको इससे ज्ञान तो प्राप्त हुआ ही होगा, आपको नॉलेज बढ़ी होगी आपकी, आपके कुछ कॉन्सेप्ट भी क्लियर होंगे। दूसरी चीज़ ये है कि जो टेस्ट सीरीज हमारी है उसका भी आपको स्तर जो है ज़रूर आकलन आपने किया होगा कि टेस्ट सीरीज हमारी किस तरह की है, जिसके बारे में हम लोग इतना दावा कर रहे हैं, तो आपने इस वीडियो के माध्यम से उसको जाना होगा। तो अगर आप इच्छुक होंगे तो आप उसको ले सकते हैं, ये आपकी पूरी तरह स्वेच्छा पर निर्भर है। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। नमस्कार, धन्यवाद।